नमस्कार मैं हूँ अब निंद्राश दोस्ट आप तमाम दर्शकों को दिपावाली की बहुत बहुत बधाई ये रोश्णिक आत्योहार है और इसमें जो मिठाईयां खाने को मिलती है तो कुल मिलाकर पूरा वाता व्रण जो है वो स्वादिष्ट तो होता ही है मिठाश भी आज बहुत कुछ आपको सुनने को मिलेगा ये फजल साहब है फजल साहब आप डिवाली के विष्क ऐसे देगे हैं मार्दाश भो को दिवाली की सबकों बहुत बहुत शुपकाम नाए और सबका सबका जो भी जीवन है वो सफल हो और खुश और अस्तितो जी है शेकर अस् दिनों में इनके अंदर की जो रचनाएं आएंगी वो किस तरह की होंगी और इनके सुपुत्र है हम चाहेंगे कि आप आज वो कविता सुनाइए जो इस उम्र में कोई सोच भी नहीं सकता शाश्वत जी हैं आप चाह नहीं मैं सुरभाला के कहनों मैं गुता जाओ चाह नहीं प्रेमी माला मैं बिन प्यारी को लल जाओ चाह नहीं देओं के सिर पर चडू भागे पर इतलाओ चान नहीं समराटों के शब पर है हरी डाला जाओ मुझे तोड लेना वन्मानी उस पत पर देना तूफेग मात रभूमी पशीष चडाने जिस पर सहे वीना देगा आप शुप कामना है देंगे आप शेकर जी की धर्म पत्नी है और शुप कामना है देजे मारे दर्शकों को दीपावले की सबी लोगों को शुप कामना है शुप कामनाओं का मतलब यह होता है आपकी जो खुशी है उसमें थोड़ी सी मिठास आ जाए थोड़ी सी खुश्बू आ जाए अश्वरिया चोबे जो लगातार अपनी प्रतिवा का लुहा मनवाती है ना दीवाली में मैंने सुना कि बहुत जादा बंफोर्देवाली है ने जी बिल्कुल नहीं में तब से दीवाली की धीर सारी शुप कामना है और इनकी बातों में मत आये फिल्मी लोग और आम लोगों में कितना अंतर मानती है आप तертвण आप जी आता है मेरे खियाल से फिल्मी होते हूं के एक ही नए कई चेहरे होते जीने परक पाना बहुत मुश्किल होता है रियल लाइप में भी रियल लाइप चीते है और आज की दुनिया में जोnocसे इनके पास है, निकिता राय है हमारे साथ, जो बहुत अच्छा गाती हैं और बहुत अच्छा सुनाती भी, अभी छट पूजा भी है, छट पूजा का भी है, अभी दिवाली है, इस फेस्टिवल में किस तरह से आप अपने आपको सुनाती है गाने गाने? नमस्कर, मैं निकिता राय, आप सबी दर्शकों को दिवाली के धेर सारी हादिक शुप कामनाई देती हूं, और मैं इतना कहना चाहूंगी कि इस दिवाली को जिस वज़ा से मनाया जाता है, उस वज़ा को जड़ से खतम करना है, तो मैं उसके उपर अपने गाने के माध्यम स कुछ आप लोगों से कहना चाहूंगी, सिफ फेस्टिवल को सेलिब्रेट करके भूल जाना ही एक बात नहीं होती है, उसको हमेशा फॉलो करना सबसे बड़ी बात है, तो मैं एक गाने के माध्यम से तो मैं कहां जाऊंगी, अब हर घर मेरा वन बैठा, इतने राम कहां से लाऊंगी, इतने राम कहां से लाऊंगी, देशरत को शल्या जैसे, मात पिता अब भी मिल जाए, पर राम सा पुत्र मिलेना, जो आग्याले वन जाए, भरत लखन से भाई को मैं ढूंड कहां से अब लाऊंगी, अब हर घर मेरा वन बैठा, इतने राम कहां से लाऊंगी, जिसे समझते हो अपना तुम, जरे खोटता आज वही, राम आयन की बाते जैसे, लगती है सपना कोई, तब थी दा से एक मंथरा, आज वही घर घर पाऊंगी, अब हर घर मेरा वन बैठा, इतने राम कहां से लाओं इतने राम कहां से लाओ, इतने राम कहां से लाओ का चाही बास के बहंगी या, बहंगी लच कत जाए हुई ना बालम जी का हरिया, बहंगी घाटे पहुचाए का चाही बास के बहंगी या, बहंगी लच कत जाए बाट जे पुछेला बाटो ही या, बहंगी के के राके जाए तूता आन्हारा हुए रे बाटो ही या, बहंगी चठ मया के जाए बहंगी उन्हे का के जाए बहंगी उन्हे का के जाए बहुत बहुत शुक्रिया और वाकई इस गीत से बहुत कुछ दिमाग बचले लगता है अगर हम धारा 370 की बात करते हैं तो जम्मू कश्मीर की आजाती है कश्मीर, जम्मू कश्मीर का जो भी हालात रहे अब कैसा लगता है, 370 हट गया है आपको कुछ लगता है कि बदलाव आएगा मोधित से आगे तुजहर से बाते काफी कुछ बदलने वाला है और आगे भी बदलने वाला है पर 370 से काफी लोग खुश भी है और मैंने देखा है कुछ लोग तकलीब में भी है उन्हें लगता है कि पहले हम लोग सेपरेट थे और नहीं पिचानते हैं भी बहुत सारे लोग में उठाके चले आ रहे हैं जमीन भी फ्री और लड़किया भी फ्री है हलाकि ऐसा कुछ भी नहीं है लोग का ब्यहम है ये पर अजादी कौन नहीं चाहता है आप आजाद हो ये हैं मैं तो पहले से ये हाँ लग मली चेहरे से पता चलता है कि वाकई खुशी है इनको मुसीन बहुत अच्छा गाते हैं सारे गमा पके जरिये इन्होंने एक अलग पहचान बनाने की कुशिश की है दिवाली बहुत-बहुत मुबारक आपको जाती है तो दिवाली के अफसर पर सभी लोग आपस में मिठाया खा कर सेलिव्रेट करते हैं और आपस में खुश्य बनाते हैं उसी को दिवाली बनाते हैं जाय को संगते नगी आप तो सिंगर हैं मैं आपको कुछ स्ग सुना जता हूँ मीकाल हसन बेंड का एक सौंग है मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ हाँ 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 साजन प्रीत लगा के दूर देश मत जाना दूर देश मत जाना वसो हमारी नगरी में मुह सुन्दर मुख दिकला जाना हो कदिया मिल सावल यार वे मेरे लूलू चीख पुकार वे मेरे लूलू चीख पुकार वे मेरे हो कदिया मिल सावल यार वे जाना जाना पूलू चीख पुकार वे मुख दूर वे जाना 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 हो जाए पटाके खरीदने के लिए पैसे आएं और मोदी जी को थोड़ा सा economics समझ में आ जाए तो देश कहीं से कहीं पहुंच जाए मोदी जी ठीक है पर उनकी economics बहुत गरबड है आर्थिक तोर पे देश की कमर लगातार तोड़ रहे हैं हमें सीधे हो जाने दे चलना आएगा जब economy चलेगी तो देश बहुत मजबूत होगा हम विश्व गुरू थे विश्व गुरू है विश्व गुरू बनेंगे मोदी जी आप विश्व परेटक बन गए हैं आपको बहुत बहुत बधाई और जिस तरह से आप पूरी दुनिया को घूम पा रहे हैं काश हम सब लोगों की pocket में भी इतने पैसे आ जाएं कि हम भी विदोशों की यात्रा कर पाएं ऐसी कुछ विवस्था कर दीजिए तो हमारी दिवाली के पटाके भी फूट जाएंगे हम सबको भी बहुत आनंद आएगा पूरे देशबासियों को दिवाली की गुवर्धन पूजा की बाई दूज की शुब कामनाएं देता हूँ अब 1370 के हटने से बहुत सारे लोग ये मैसूस कर रहे है कि आजादी मिल गई है और सबसे खुशी मुझे है कि मुझे एश्वर्या मिल गई है और ये कश्मीरी है लोग तो सपना देखते रहे कि वो कश्मीरी लड़की से दोस्ती करेंगे मेरी तो बहुत अच्छी दोस्त है ऐश्वर्या ये कश्मीर से आई है आज हमारे साथ दीवाली मना रही है हमें बहुत आनंदा आ रहा है आप सब भी आनंदित होई है और मुझे ऐसा लगता है कि अवनिन भाई कर हर मैदान पतेक का जो लेकर का हमारे साथ है क्योंकि बिना गीत के संगीत हो नहीं सकता है तो मुझे लगता है कि शेखर अस्तित्यु से कुछ सुना जाए कुछ गुना जाए कुछ बुना जाए अब बिल्कुल सुना जाए गुना जाए बुना जाए लेकिन जो आत्मबल की बात उनने की है वो भी मापको बताएंगे लेकिन दिवाली है और सब का सब की विश ले रहा हूं अरून पांडे जी है बहुत सारी फिल्में कर रहे हैं आप किस तरह से दिवाली नज्या कर र हो ली डिपावली हरते हो हर का एक मज़ा ही बहुत अच्छा आता है और बहुत बहुत से चीजे होती है सारी तो मैं कभी मिश नहीं करना चाहता हूँ वागिस जी को भीी प्रोग्राम हूली में भी हम लोग सात में थे दिवाली भी सात में और हमेशा रहेंगे अपन और मे में आगे बढ़े हमारा देस आगे बढ़े अभी आज ही न्यूज में देखा मैंने कि अध्या में इस साल कुछ छे लाख दिये जला करके वल्ड रिकॉर्ड बनाया गया तो सब पोजिटिविटे ही अच्छी वात हैं और 370 की बात हुई तो आज ही मैंने न्यूज चैनल में तीन-चार चैनल में देखे हैं कि बहुत ही लोग वहां के खुस हैं और लोगों के अरावा फोजी भी इतने अच्छे से मतलब दिपावली कर रहे हैं आतिस वाजिया कर रहे हैं मतलब आलमोस्ट पब्लिक खुस है 80-90 पब्लिक खुस है वहां की और लोग इंजुआए कर हैं और हमरे हिंदुस्तानी इंजुआए करें आप लोग इंजुआए करें जो भी हमरे दर्सक आइन 24 को देख रहे हैं सबको सुप कामना है दिपावली की तो वाकई दिपावली है ही इतनी क्या बोलते हैं बहुत खुबसूरत तेवार है और जब खुबसूरती की बात हो अगर आप बीमार हैं और उमीद खोते जा रहे हैं तो जुड़िये नव जीवन से आपके सरीर को भी आराम पड़ेगा आपके जो डिसीज हैं बीमारी है उसमें भी काफी फरक पड़ेगा जैसा मुझे फरक पड़ा है All the parents who have special kids all over the world to try out scientist Munir Khan's medicine Body revival, it worked like in Amrit के जैसा काम किया है मेरे मौम के लिए उनोने In just one bottle I got cured and he is really a saviour Pahla dose मैंने लिया, body revival का और मेरे को पहले दिन से बहुत रहुत रहुत मैसुस्स हुआ I've tried the medicine for three days and the proof is in the pudding, it's working I'm a very happy for the break You're watching a special Diwali special and the people with us have sat here All the people with us are looking for all the children The camera man is Arun, Vagish Saraswat, Mohsin Anshari, Avanindraashtros, Nikita Ashwarya Ashwarya Shashwarya आप अपना नाम नहीं होता है आपने दिपावाली की धेर सारी शुब कामना है ये दिपावाली आपके लिए हमारी लिए सारे देश के लिए संपोर्न ये जो विश्व परिवार है हमारा इन सभी के लिए सोख, शांती, सद्भाव, प्रेम सब लेकर आए और सभी के चेहरों पर खुशियां चाहे सभी के होटों पर मुस्कान हो एक पंक्ति कुछ देना चाहूंगा कुछ एक पंक्तियां के नया लक्ष हो नई दिशा हो उज्वल उशा धवल निशा हो अंधकार का प्रतिपलक्षय हो दिपावली शुभ मंगल मैं हो कि सुख की कलियां दुख के काटे सुख की कलियां दुख के काटे आओ सब हिल मिलकर बांटे मेरे गीत तुम्हारी लै हो दिपावली शुभ मंगल मैं हो के खेतों में हरियाली चाए, घर-घर में खुशहाली चाए, सुक्षान्ती का सूर्य उदय हो, दीपावली शुभ मंगल मैं हो, और चाहे पत परिप्रेक्ष विशम हो, स्वार्थ बाद में देश प्रथम हो. इस भारत भू की सदा विजय हो, दीपावली शुभ मंगल मैं हो, धन्यवाद। इस गीत को तमाम देश और दुनिया में श्रोताओं ने, दर्शकों ने बहुत प्यार दिया है, और उसी गीत के कुछ पंक्तियां. गायल परिंदा है तू, दिखलाद जिन्दा है तू, बाकी है तुझ में होसला. तेरे जुनू के आगे, अंबर पनाहे मांगे, कर डाल तू जो फैसला. वह रूती Tak Di catalystो क्या, तूटी Shamshi रे तो क्या, तूटी Shamshir रों से ही. कर हरूमय्दान पते, कर अर्मयदान पते, कर अर्मयदान पते, र 블ंत क्या, अर्मयदान पते। एक बार फिर से आप सभी को दीपावली की डेर सारी शुकाबना आपका बहुत-बहुत प्यार मैं सुनाता हूं ब्रिक के बात है ना तो दीवाली के दोरान अपनों के पास अगर आप जाकर हाल-चाल भी पूछ लेते हैं तो मिठाई से उसका मज़ा कमनी होता है अब बगर मिठाई के किसके पास जाकर दिल का हाल सुनाते हैं तो वाकई लगता कि अच्छा गाते हैं हम चाहेंगे कि आज भी कुछ पेश करें नमस्कार जैसे अभी शेकर जी ने देश के बारे में कुछ पंक्तिया बोलिये तो देश के लिए ही मैं एक गाना सुनाता हूँ ती जा तेरा रंग था मैं तो ती जा तेरा रंग था मैं तो जी आ तेरे ढंग से मैं तो तू ही था मौला तू ही आन मौला मेरे लेले मेरी जान मौला मेरे लेले मेरी जान ती जा तेरा रंग था मैं तो ती जा तेरा रंग था मैं तो जी आ तेरे ढंग से मैं तो तू ही था मौला तू ही आन मौला मेरे लेले मेरी जान मुला मेरे लेले मेरी जान तेरे संग खेली हो ली तेरे संग थी दिवा ली तेरे यंगनों की छाया तेरे संग सावन आया फेर ले तु चाहे नजरे चाहे चुरा ले लटके तु आए गारे शर्त लगा ले ती जा तेरा रंग था मैं तो ती जा तेरा रंग था मैं तो जी आ तेरे ढंग से मैं तो मूड समझ मैं तो वाकरी हम निकिता के पास चलेंगे और महसीन के पास भी चलेंगे लेकिन संचिप्त रूप से आपको यह बता दू कि दिवाली बहुत ही प्यार से बनाएगा कोई ऐसी हरकत ना होनी चाहिए जिससे किसी को नुकसान हो बहुत जोड़ार पठाका भी नहीं चोड़ते हैं यह नहीं कहूंगी कि नहीं छोड़ना चाहिए बट इतना नहीं छोड़ना चाहिए जिससे कोई नुकसान हो आप क्या कहेंगे पठाका भठाका? सत्यवाचन पॉलिशन जो हो जाता है इतना नहीं बस जरुए नहीं कि पठाके छोड़के खुशिया मनाएं ऐसा नहीं एक इंसानित को निभाईए उसे बड़ी कोई तिवहार नहीं कोई चीज़े नहीं शाश्वत आप बताईए पठाके पठाके जो बच्चे लोग छोड़ते हैं और यहीं कालाने कि उन्होंने अपनी रचना सुनाई मौसिन के आगे नहीं जाता है बच्चा आप बताईए पापा मम्मी बताएंगे कि शाश्वत वाकई कैसे हैं शाश्वत को वही फुल जड़ी और वो जो घुमने वाली चक्री है वही पसंद और पठाकों की आवास्ते डरते तो हैं ही बच्चे यह बात है बस अलका फुल का फुल जड़ी अनार भी अनार भी बोल रहा है अनार अनार जी तो कुल मिलाकर दिवाली के त्योहार में आप खुश रहिए सुरक्षित रहिए और निकिता का गाना सुनियों और महसीन का इंजार किजी एक लाए कुछ और शोटा से पुल जब दीप जले आना जब शाम ढले आना संकेत मिलन का भूल ना जाना मेरा प्यार ना बिसरा आना जब दीप जले आना आना जब शाम ढले आना मैं पलकन डगर बुहारोंगा तेरे राह निहारोंगा मैं पलकन डगर बुहारोंगा तेरे राह निहारोंगा मेरी प्रित का का जले तुम अपने नैनों में मले आना जब दीप जले आना जब शाम ढले आना बहुत हो शुक्रिया वाकई दिवाली में दीप की बात हो रही है तो आप समझ सकते हैं कि वाकई इनका मकसद यही है कि हर जगा रोश्णी हो चलते चलते हम चाहेंगे कि आप कुछ मैं दो लाइन सुना देता हूं रात्त दिलिगान साब का सूंग मैं जहां रहूं मैं कहीं भी हूं तेरी आद साथ है किसी से कहूं के नहीं कहूं यह जो दिल की बात है आज के दौर मन आज के दौर में घुषियां मिलती है जो Untersवे पा और आपसी जो भाईचारा है, आपसी जो प्रेम है, उसमें कहीं न कहीं से इजाफाल आने की कोशिश करें. चलते चलते हम चाहेंगे कि वागीश जी एक बार फिर से आपसे दिवाली की बात करें, हलके से. चोर उचके सावधान हो, वार न जाये खाली, उनको इतना मिल जाये, कुछ हाल हो जाये दिवाली. दिवाली, खुशियों का त्योहार है, और सब लोग यहां पर बैटे हुए है, और यह आनन्द, यह जो खुशिया का, खुशिया का त्योहार है, उसको मैसूस करते रहूं, बप्पा गनपती के शनल में, एक बार फिर से आकर हम, आप तमाम दर्शकों को दिवाबली की वीडियो जर्नलिस्ट देवालांसी के साथ, अबिन राश्टोष, इन 24 News, मुंबई